जब आप किसी hotel me khana khate ho या फिर आप shopping karte हो तो आपको उसके साथ एक gst bill भी मिलता होगा। तो क्या आपको पता है कि उस gst bill से आप हर हफ्ते लाखों रुपए कमा सकते हो? वो भला कैसे? देखिए, 1 सितंबर 2023 को सरकार की तरफ से एक एप्लीकेशन लॉन्च हुआ है जिसका नाम है mera Bill Mera Adhikar. उस एप्लीकेशन में आपको अपना gst bill upload करना है, हर हफ्ते लॉटरी निकलेगा और आप लाखों रुपए कमा सकते हो। सारा प्रोसेस मैं आपको बताने वाला हूं, video को लास्ट तक देखना। Video पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अब देखिए, यहाँ पर जो एप्लीकेशन है दोस्तों, mera Bill Mera Adhikar, वो एप्लीकेशन का लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। अब डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करोगे, यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर ये नोटिस है, बस इसे आपको पढ़ लेना है। ये बता रहा है कि 1 सितंबर 2023 को ये लॉन्च किया गया है और ये कुछ इस तरह का इंटरफेस, सारा कुछ यहाँ पर बताया गया है। और उसके बाद यहाँ पर इसे कट कर देना है। कट करने के बाद इसे यहाँ से ऊपर से स्किप कर देना होगा। स्किप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलता है, लॉगिन और साइन अप, ठीक है। तो इसके अंदर आपका अकाउंट तो होगा नहीं, तो आपको क्या करना है, साइन अप पर क्लिक कर देना है। अब जैसे ही आप साइन अप पर क्लिक करोगे, यहाँ पर ये आपको यहाँ पर डालना है अपना फर्स्ट नेम, ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पर डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है मिडिल नेम। मेरा मिडिल नेम नहीं है, मेरा डायरेक्ट लास्ट नेम है, तो मैं यहाँ पर डायरेक्ट डालूंगा सोनी, ठीक है, सत्यम सोनी। अगर मेरा नाम रहता सत्यम कुमार सोनी तो मैं यहाँ पर फर्स्ट नेम में डालता सत्यम, मिडिल नेम में डालता कुमार और लास्ट नेम में मैं डालता सोनी, ठीक है। लेकिन मेरा यहाँ पर सिर्फ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम है, तो मैं यहाँ पर डाल दिया हूँ फर्स्ट एंड लास्ट। और उसके बाद यहाँ पर ये बोल रहा है मोबाइल नंबर और उसके बाद यहाँ पर स्टेट। तो चलिए चलिए यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर बानवे बासठ नब्बे, ये मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर अपना डाल दिया। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट जो वो सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि मैं यहाँ पर स्टेट अपना सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर ओके पे मैं क्लिक कर दूंगा और उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको I accept ये जो बॉक्स है इसे आपको टिक कर देना है और उसके बाद यहाँ से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, आपके नंबर पर एक ओटीपी आएगा जिसे आपको वेरीफाई कर लेना होगा। ये देखिए ओटीपी आ चुका है, तो मैं यहाँ पर ओटीपी जो है वो इंटर कर देता हूँ, six three zero three five one, six three zero three five one, ये मैंने इंटर कर दिया और उसके बाद वेरीफाई ओटीपी मैं क्लिक कर दूंगा और ये मेरा वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेगा, माई इनवॉइस, यहाँ पर देख सकते हो माई इनवॉइस पर जाओगे तो यहाँ पर आपको अपना जो बिल है वो अपलोड करना है। बस यहाँ से गैलरी से आना है, ठीक है, गैलरी से आप अपना जो बिल अपलोड कर सकते हो। बस आपको अपने बिल का फोटो क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चूज विया गैलरी पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद क्या होगा कि आपका जो भी आपने अपलोड किया है उसे जो है वो वेरीफाई किया जाएगा और जो है हर हफ्ते लॉटरी निकलेगा और इसमें अगर आपका नाम आएगा तो आप हर हफ्ते जो है वो लाखों रुपए जीत सकते हो, कमा सकते हो, ठीक है। तो ये चीज़ आपके फ़ायदे की है। लेकिन एक चीज़ इसके अंदर कंडीशन है कि आपको जो है दो सौ के ऊपर से जो है वो बिल बनता है तो ही इसके अंदर जो वो एक्सेप्टेबल है, ठीक है। अगर 200 का नीचे का अगर आपका बिल है, जैसे कि सौ रुपये का है, डेढ़ सौ रुपये का है, पचास रुपये का है, तो वो इसके अंदर एक्सेप्टेबल नहीं है। 200 का ऊपर से है, ठीक है, 200 का हो गया, 300 का, 400 का हो गया, तो वो एक्सेप्टेबल बिल होगा, ठीक है। अगर 200 का नीचे होगा तो वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। एक चीज़ इसके अंदर मैं आपको बताना ही भूल गया, इसके अंदर सिर्फ बी टू सी बिल ही एक्सेप्टेबल है। मतलब कि अगर आप पेट्रोल डलवाते हो और इसके अंदर अपना पेट्रोल वाला बिल अपलोड करते हो तो वो मान्य नहीं होगा, जबकि एलपीजी सिलेंडर वाला जो बिल है वो इसके अंदर मान्य होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है वो अपना gst bill अपलोड करो, शायद अगला जो लॉटरी है वो आपके नाम निकल जाए।